बहुत से लोग सोचते हैं कि हमारा रिश्ता तो खराब ही होता जा रहा है, ये इंसान आजकल तो मेरी वैल्यू करता ही नहीं है और मुझे इतना इग्नोर क्यों करता है। दोस्तों, इसके पीछे एक साइकोलॉजी वर्क करती है जिसको समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ पांच ऐसी चीज़ों के बारे में जिन पर अगर आपने काम कर लिया तो फिर आप नहीं, वो इंसान भागेगा आपके पीछे, वो रोएगा आपसे बात करने के लिए। तो video में अंत तक बने रहिएगा जिससे कि आपको समझ में आ सके कि हम किन चीज़ों की बात कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर सामने वाला इंसान आपको इग्नोर कर रहा है, आपको वैल्यू नहीं दे रहा है, आपको टाइम नहीं दे रहा है, तो इसके पीछे जो साइकोलॉजी वर्क करती है वो ये है कि जब कोई इंसान हमारे पीछे भागता है ना, तो एज अ ह्यूमन बीइंग हमारा ईगो सेटिस्फाई होता है। वहाँ से हमें अच्छा फील होता है कि हाँ, कोई इंसान है जो मेरे से इतना प्यार करता है, मेरे पीछे इतना भागता है, मेरे पीछे रो रहा है, तो उनको बड़ा अच्छा फील होता है। आइए डिस्कस करें। तो इसके लिए जो सबसे पहली चीज़ है ना, वो आपको ये करना है, एक्सपेक्टेशन को कम करना है। अगर आप एक relationship में हो तो अपने पार्टनर से एक्सपेक्टेशन होना नॉर्मल सी चीज़ है यार, हर एक इंसान को होता है। बट क्या होता है कि एक टाइम के बाद सामने वाले इंसान की जो आपसे एक्सपेक्टेशन होती है ना, वो डिफरेंट हो जाती है। वो आपको रुलाना, आपको परेशान करना, आपको अपने पीछे भगाना, वो एक्सपेक्टेशन हो जाती है। उनकी ओर से जो वो आपसे कनेक्टिविटी वाला एक प्यार वाला एक्सपेक्टेशन होता है ना, वो वो कम कर देते हैं। हमारे अंदर तो वही चीज़ है, पागलपन उस इंसान के लिए। हम तो उस इंसान के लिए पागल हुए पड़े हैं, हम तो उनके पीछे भाग रहे हैं, तो हमारी जो एक्सपेक्टेशन है वो अलग जा रही है। तो फिर हमें उस एक्सपेक्टेशन को कम करना है, हमें खुद पर थोड़ा सा कंट्रोल लाना है जिससे उन्हें भी समझ में आ सके कि यार सामने वाले की भी कोई वैल्यू है। दूसरी चीज़ है, सैड स्टेटस लगाना बंद कर दो, सैड स्टोरी लगाना बंद कर दो। जब भी किसी relationship में आपको कुछ प्रॉब्लम आता है, लड़ाई झगड़े होते हैं, आपका ब्रेकअप होता है, आप सैड स्टेटस लगा देते हो कि आपकी ज़िंदगी अब तो ख़त्म हो गई है, हम तो दिलजले हो गए हैं, अब कुछ नहीं बचा है मेरी ज़िंदगी में, अब मैं क्या करूं और मेरी ज़िंदगी में कुछ नहीं है, ख़त्म सी हो गई है तेरे बिना सारी ज़िंदगी। जब आप ऐसा करने लगते हैं तो वो जो उनको प्लेजर दे रहा होता है कि यार मेरे लिए कोई रो रहा है, कोई इंसान है जो मेरे लिए तड़प रहा है, उस इंसान की नज़रों में मेरी कितनी वैल्यू होगी, वो इंसान मेरे बिना रह नहीं सकता है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में, अपने काम में, अपने लाइफ में खुश हो गए हैं ना, तो सामने वाले की वाट लग जाएगी कि यार ये लड़की तो गई मेरे हाथ से, उन्हें भी पता है ऐसी लड़कियां उन्हें दोबारा नहीं मिलेगी। तीसरी चीज़ है, उन्हें वैल्यू देना बंद करें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप उनकी बेइज्जती करो, उनकी रिस्पेक्ट ना करो, बट उतनी ही करो जितनी वो आपकी करते हैं। ऐसा ना होगी आपने उन्हें भगवान बना दिया हो और वो आपको गुलाम बनाकर रखें। रिश्ते में वैल्यू उतनी ही मिलनी चाहिए जितनी आपको सामने वाले से मिल रही है। Relationship is always two sided. One sided love तो होता है, लेकिन relationship नहीं हो सकता है। अगर सामने वाले से कुछ नहीं आ रहा है तो रिश्ता नहीं चल सकता है। दोस्तों चौथा और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कंट्रोल your emotions. यार सारा गेम तभी होगा जब आप अपने इमोशंस पर कंट्रोल करना जानते होंगे। अगर आप किसी के पैरों में गिर रहे हो कि प्लीज़ प्लीज़ ना यार एक बार बात कर लो ना, अगर ये सिचुएशन तुमने क्रिएट कर रखी है तो तुम्हारी दुनिया खत्म हो जाएगी, तुम्हारी ज़िंदगी खत्म हो जाएगी, तुम्हारी ज़िंदगी पूरी तरह से उजड़ जाएगी, क्योंकि तुम्हारी दुनिया में तो ज़िंदगी में सिर्फ वही एक इंसान था ना। लेकिन अगर तुमने अपनी दुनिया में कुछ लोगों को बांट कर रखा है कि वो तुम्हारी दुनिया, तुम्हारी फैमिली भी है, तुम्हारे भाई बहन भी हैं, तुम्हारे दोस्त भी हैं, तुम्हारे कलीग भी हैं और वो इंसान भी है, तो एक इंसान के जाने पर जब आप पीछे मुड़कर कभी देखोगे तो वो लोग आपको खड़े हुए मिलेंगे। तो कंट्रोल your emotions. पांचवी चीज़ है सेल्फ केयर। अपनी केयर करना सीख लो। You are important, क्योंकि जो भी है तुम्हारी लाइफ में है ना, इसलिए क्योंकि तुम हो। अगर तुम ही नहीं हो तो उसकी क्या ज़रूरत है। अगर तुम्हारे अंदर प्यार नहीं है तो वो दो कौड़ी का इंसान है। इस दुनिया में सिंपल सी चीज़ जान लो तो अपनी केयर करना स्टार्ट कर दो कि मैं कुछ हूँ, मेरी कुछ वैल्यू है। और हमेशा मेरी बात याद रखना, अगर कोई इंसान तुम्हें छोड़कर जा रहा है जिसके बिना तुमको आज लग रहा है कि यार लाइफ is nothing, कुछ भी नहीं बचा मेरी ज़िंदगी में, तो रुको दोस्त, आगे देखो, दुनिया बहुत बड़ी है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें।